Radhe Radhe guys, good morning. आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel creative study HK पे। जो भी चैनल पे न्यू है, चैनल के बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल के द्वारा कुरुक्षेत्र University और जो हरियाणा की मेन University है उसकी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड होती है regarding your result, your examination and your admission. तो एक बार पोस्ट ग्रेजुएट के जो फिर से है एडमिशन की डेट बढ़ा दी गई है, क्योंकि सीट वैकेंट है, इसलिए अगर जो भी कैंडिडेट रह गया, Student रह गया एडमिशन लेने के लिए, तो वो ले सकता है। तो हम बात करते हैं कुरुक्षेत्र University के एग्जामिनेशन की और रिगार्डिंग रिजल्ट की। तो पहले हम बात करते हैं, जैसा कि मैंने आपको बोला था कुरुक्षेत्र University इस मंथ जो भी रिजल्ट पेंडिंग है वो डिक्लेयर कर देगी। तो वो कुरुक्षेत्र University डेली अब रिजल्ट डिक्लेयर कर रही है। तो हम वही बात करते हैं किस हिसाब से रिजल्ट आया और किन किन क्लासेस का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। BSc honours information technology repair fourth and second semesters, masters of education M Ed second sem and M A Sanskrit second year में। तो आप देख सकते हो चार रिजल्ट ये डिक्लेयर किए गए हैं, बाकी 18 तारीख को भी डिक्लेयर किए गए हैं। उसके बाद रेगुलरिटी में 15, 14 और 13, 12। तो आप रेगुलर रिजल्ट जिसका बन रहा है, जिसका अवार्ड लिस्ट बन रही है, उसके डिक्लेयर किए जा रहे हैं। और बीटेक के बचे हुए रिजल्ट हैं जो सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के ओल्ड सिलेबस के, वो भी जल्दी ही डिक्लेयर किए जाएंगे। और अभी कुछ बीएससी के भी रिजल्ट I think रह रहे हैं, तो वो भी कुरुक्षेत्र University जल्दी ही डिक्लेयर की जाएगी इस मंथ। और बात करते हैं किस हिसाब से रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है सेकंड का, और उस हिसाब से आपके भी रिजल्ट डिक्लेयर किए जाएंगे कुरुक्षेत्र University द्वारा। तो अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा प्लीज़, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स को पता नहीं होता कि हमारा रिजल्ट आ गया नहीं आया है। और मैं आपको डीएमसी के रिगार्डिंग भी बताऊंगा कि डीएमसी आई है या नहीं। पहले हम इसकी बात चर्चा कर लेते हैं किस हिसाब से रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। ये रिजल्ट आरपीएफडी का प्रॉब्लम अभी तक सॉल्व नहीं हो रहा है, इसमें लिखा आ रहा है रिजल्ट आरएलए, आरएलए, बाकी इसमें बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। आरएलए, आरएलए वाला प्रॉब्लम अब क्रिएट होने लग गया, एबसेंट वाला प्रॉब्लम हटा है तो अब आरएलए लिखा जा रहा है, ताकि आप University जाके वहाँ से बात करें। जो भी कैंडिडेट्स अपना रिजल्ट को अपडेट करवा के आ चुके हैं अपने कॉलेजेस, अगर उनका वेबसाइट पे वेट मत करो कि आपका सीधा ही रिजल्ट अपडेट किया जाएगा, नो। अगर आपको मार्क्स पता करना है तो आप University जा सकते हो, विंग, विंग, विंग सेकंड में जा, रिजल्ट ब्रांच में अपने अपने, मैं बता भी दूंगा कौन से रूम में जाना है, उसके लिए एक वीडियो बना दूंगा किसको जो कौन सी कौन से कोर्सेज का है उसको कुस, किस रूम में जाना है, क्या करना है, तो आप उस रूम में जाके पता लगा सकते हो।
अब सिर्फ मार्क्स और डीएमसी ऑलमोस्ट सबकी आ चुकी है। मैं भी कॉलेजेस गया था, वहाँ से मैं लेके आ चुका हूँ। एक बात रही, कुछ कॉलेजेस रिक्वायर्ड कर रहे हैं कि अगर आपको डिग्री चाहिए, डिग्री के लिए आपको 200 या 300 देने पड़ेंगे, तो आप पैसे मत दीजिएगा, क्योंकि कभी भी पैसे नहीं दिए जाते डिग्री के लिए। डिग्री आन दो, उसके बाद कह दो हम देख लेंगे, हम खुद बात कर लेंगे, अभी आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब भी हमने स्टडी किया है बीएससी या मास्टर्स को, उसमें हमने डिग्री के लिए कभी भी हमने पैसे नहीं दिए, तो ये बात ध्यान रखना। अगर पैसों की कॉलेज रिक्वायरमेंट करता है तो उनकी आप कंप्लेंट कर सकते हो University में। सो बात करें एमए संस्कृत का कैसा रिजल्ट आया, और डीएमसी आपकी अवेलेबल है, जिन्होंने रिजल्ट अपडेट करा लिया उनकी भी मैंने बोला था डीएमसी आपके घर पहुंचेगी, या आप University जाके वहां से ले सकते हो। जिन्होंने रिजल्ट अपडेट करा लिया है वो भी आपको मिल जाएगी। ये रिजल्ट देख सकते हो, reappear F L C R P F D दोनों आया है इनका, और कुछ कैंडिडेट क्लियर है, री-, रिपेयर है, आर एल ए है, ऐसी इसमें रिपेयर है तो ये पिछला रिजल्ट है, क्योंकि जो Online Exam हुए हैं उसमें तो कैंडिडेट की रिपेयर बहुत ही मुश्किल से आई है, मतलब कि आई नहीं है ये बोल सकते हैं। तो आज आप मेरे साथ बने रहिएगा, आज आप मैं आपको बता भी दूंगा कि Online Exam होंगे या नहीं होंगे। बेसिकली अभी डिसीजन स्टिल पेंडिंग है, फाइनल एक बार, अ, गाइडलाइन आ जाए, गाइडलाइन डेट शीट के बाद जारी की जाएगी, क्योंकि आपके एग्ज़ाम 22 फैब से स्टार्ट हैं। अभी बेसिकली एक मंथ पड़ा है, तो आप अपनी तैयारी करते रहिए। ये ना करें कि ऑनलाइन होंगे ऑफलाइन होंगे, ऑनलाइन होगा तो आपको बेटर है, बट आप अपनी तैयारी बना के रखें, क्योंकि जिस हिसाब से अभी सिचुएशन चल रही है नॉर्मल है, तो उस हिसाब से कुरुक्षेत्र University Online Exam भी ले सकती है, ऑफलाइन एग्ज़ाम भी ले सकती है। अभी चांसेस हैं 90% की Online Exam लिए जाएंगे, ताकि सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स का पालन कर, होता रहे। बस यही आपसे शेयर करना था। जो भी रह रहा है अपने दोस्तों को शेयर कर सकता है, जिसकी भी कुछ डिटेल अभी रह रही है, जिसको कुछ पूछना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है। धन्यवाद।